Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं राजस्थान रॉयल्स टीम SQUAD का। इसके अलावा अगर आप इनके अलावा बाकी जो टीम स्क्वाड्स हैं उनका एनालिसिस देखना चाहते हैं तो वो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। Rajasthan Royals Indian Premier League के उद्घाटन चैंपियन थे। दुर्भाग्य से रॉयल्स कुछ सीजन में अच्छा प्रदर्शन करने के बावजूद अपना दूसरा खिताब नहीं जीत पाई है। पिछले साल जयपुर की फ्रेंचाइजी आईपीएल इतिहास में पहली बार अंक तालिका में अंतिम स्थान पर रही थी। आईपीएल 2020 में टीम के निराशाजनक प्रदर्शन के बाद राजस्थान टीम प्रबंधन स्वाभाविक रूप से नाखुश था। हालाँकि रॉयल्स के पास अपने स्टार खिलाड़ी उपलब्ध थे, लेकिन वे प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई नहीं कर सके। स्टीव स्मिथ ने अपना अनुबंध खो दिया, जबकि कई भारतीय तेज गेंदबाज नीलामी पूल में लौट आए। आगे बढ़ने से पहले नजर डालते हैं राजस्थान रॉयल्स की फाइनल टीम पर। संजू सैमसन जो कि कैप्टन और विकेट कीपर हैं, Jos Buttler wicket keeper, Ben Stokes, Yashasvi Jaiswal, Manan Vohra, Anuj Rawat, Riyan Parag, David Miller, Rahul Tewatia, Mahipal Lomror, Shreyas Gopal, Mayank Markande, Jofra Archer, Andrew Tye, Jaydev Unadkat, Kartik Tyagi, Shivam Dube, Chris Morris, Mustafizur Rahman, Chetan Sakariya, KC Cariappa, Liam Livingstone, Kuldeep Yadav और आकाश सिंह। इस टीम के रोल के बारे में भी अगर आप जानना चाहते हैं, एक एक प्लेयर कौन बैट्समैन है, कौन विकेट कीपर है, कौन ऑलराउंडर है, तो separate Rajasthan Royals team squad की कंप्लीट लिस्ट चैनल पर अपलोडेड है, आप जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हैं राजस्थान रॉयल्स या अलग-अलग कौन सा आईपीएल में कौन सी टीम जीती, कौन सी विनर रही, तो वो भी आप जाकर चैनल पर देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं एनालिसिस की ओर। सबसे पहले बात करते हैं इस टीम के SQUAD की स्ट्रेंथ्स की। तो multiple match winning in the batting unit, बल्लेबाजी इकाई में कई मैच विजेता है। राजस्थान रॉयल्स ने एक विस्फोटक बल्लेबाजी लाइनअप इकट्ठा किया है जो दुनिया के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी लाइनअप को अड़ा सकता है। संजू सैमसन और मनन वोहरा के पास आईपीएल का काफी अनुभव है। यशस्वी जायसवाल ने अपने करियर के शुरुआती दिनों में भारत की अंडर 19 टीम के लिए मैच जीते हैं। बेन स्टोक्स और जोश बटलर ने पहले राजस्थान रॉयल्स के लिए अकेले दम पर मैच जीते हैं। क्रिस मॉरिस स्लो ओवरों में कुछ बड़े शॉट्स के साथ खेल को उल्टा कर सकते हैं। पिछले साल जोफ्रा आर्चर और राहुल तेवतिया ने दिखाया कि वे रॉयल्स के लिए मैच कैसे जीत सकते हैं। रियान पराग को आईपीएल के दो सीजन का अनुभव है। युवा भारतीय ऑलराउंडर के इस साल आईपीएल 2020 से बेहतर प्रदर्शन करने की संभावना है।
लियाम लिविंगस्टोन एक टी ट्वेंटी विशेषज्ञ हैं और शिवम दुबे ने घरेलू सर्किट में कुछ खेल बदलने वाली पारियाँ खेली हैं। अंत में डेविड मिलर भी राजस्थान रॉयल्स के लिए फिनिशर की भूमिका को पूर्णता के साथ निभा सकते हैं। इस प्रकार बल्लेबाजी इकाई में कई मैच विजेता होने से रॉयल्स को बहुत फायदा होगा। बात करते हैं वीकनेस की, तो lack of support for Jofra Archer in pace bowling attack, यानी कि तेज गेंदबाजी आक्रमण में जोफ्रा आर्चर को समर्थन की कमी है। जोफ्रा आर्चर आईपीएल 2020 के सबसे मूल्यवान खिलाड़ी थे, फिर भी राजस्थान रॉयल्स स्टैंडिंग पर अंतिम स्थान पर रहे। इसके पीछे कारण यह था कि रॉयल्स टीम के भारतीय तेज गेंदबाज उम्मीदों पर खरे नहीं उतर सके। जयपुर स्थित फ्रेंचाइजी ने जयदेव उनादकत में अपार विश्वास दिखाया है। हालाँकि बाएँ हाथ के तेज गेंदबाज को रॉयल्स के लिए लगातार अच्छा प्रदर्शन करना बाकी है। राजस्थान रॉयल्स के साथ अन्य विकल्पों की बात करें तो क्रिस मॉरिस चोटिल खिलाड़ी हैं। वह चोटों को उठा सकते हैं जो फ्रेंचाइजी के लिए उसकी उपस्थिति को सीमित कर सकता है, अगर दोबारा से चोट लगी तो। टीम प्रबंधन ने यह भी स्पष्ट किया है कि बेन स्टोक्स आईपीएल 2021 में ज्यादा गेंदबाजी नहीं करेंगे। हाल ही में मुस्तफिजुर रहमान ने कहा कि अगर चयनकर्ता उन्हें टीम में शामिल करते हैं तो वे श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज में बांग्लादेश के लिए खेलेंगे। इसलिए यह देखना दिलचस्प होगा कि क्या रहमान आईपीएल 2021 में रॉयल्स के लिए खेलते हैं। कार्तिक त्यागी और आकाश सिंह अभी भी सीख रहे हैं, जबकि एंड्रू टॉय ने अपना गोल्डन टच खो दिया है। चेतन सकारिया एक बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं, लेकिन वह 2021 में अपना डेब्यू सीजन खेलेंगे। इसलिए जोफ्रा आर्चर के लिए उचित समर्थन की कमी आईपीएल 2021 में भी आरआर की कमजोरी बनी हुई है। अपॉर्चुनिटीज की बात करें तो time for Shivam Dube to showcase his talent. Shivam Dube के लिए अपनी प्रतिभा दिखाने का समय है। राजस्थान रॉयल्स ने आईपीएल 2021 से पहले ऑलराउंडर शिवम दुबे को अपनी टीम में शामिल किया है। दुबे पहले रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के लिए खेले थे। हालाँकि बैंगलोर की फ्रेंचाइजी ने उन्हें मैच विजेता के रूप में खुद को स्थापित करने के लिए कई मौके दिए, लेकिन दुबे टीम ने अपनी जगह पक्की नहीं कर सके। नतीजन रॉयल चैलेंजर ने उन्हें आईपीएल 2020 के बाद रिलीज कर दिया। इस साल ज्यादातर मैच मुंबई में होने की संभावना है। शिवम दुबे ने आईपीएल 2021 के लिए कथित स्थानों पर बहुत सारे खेल खेले हैं, इसलिए आगामी सीजन दुबे के लिए अपने आलोचकों को चुप कराने का एक सुनहरा मौका है। राजस्थान रॉयल्स संभवतः पहले कुछ मैचों के लिए उन्हें अपनी प्लेइंग इलेवन में शामिल करेगा। पहले कुछ मैचों में शिवम दुबे का प्रदर्शन मैच टीम में, में उनकी जगह तय करेगा, क्योंकि आरआर का जोफ्रा आर्चर के लिए भी सहायक विकल्पों की आवश्यकता है, इसलिए दुबे को आईपीएल 2021 में गेंद के साथ भी अवसर मिल सकते हैं।
बात करें अब अगर हम थ्रेट्स की तो over reliance on foreign players and inexperienced captain. Rajasthan Royals के 2021 में अपना दूसरा आईपीएल खिताब हासिल करने की संभावनाओं के लिए दो महत्वपूर्ण खतरे हैं। पहला खतरा विदेशी क्रिकेटरों पर उनकी अधिक निर्भरता है। संजू सैमसन और राहुल तेवतिया केवल दो भारतीय खिलाड़ी हैं जो हाल के मैचों में भारतीय टी ट्वेंटी आई यानी कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टीम का हिस्सा रहे। रॉयल्स टीम में कई अनकैप्ड भारतीय खिलाड़ी हैं। दूसरी तरफ विदेशी खिलाड़ी काफी अनुभवी हैं और काफी समय से आईपीएल का हिस्सा हैं। इस प्रकार जयपुर स्थित फ्रेंचाइजी प्लेइंग 11 में अपने चार विदेशियों पर अधिक भरोसा करेगी। संजू सैमसन आईपीएल 2021 में राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी करेंगे और यह पहली बार है जब सैमसन अपने कैरियर में IPL TEAM का नेतृत्व करेंगे। संजू ने जहां घरेलू सर्किट में केरल की कप्तानी की है, वहीं आईपीएल फ्रेंचाइजी को छोड़ना एक पूरी तरीके से अलग चुनौती होगी। पिछले साल प्रशंसकों ने देखा कि कैसे केएल राहुल को अपना नया कप्तान नियुक्त करने के बाद पंजाब किंग्स आईपीएल 2020 के पहले भाग में लड़खड़ा गई, जबकि एक नया नेता नियुक्त करने की चाल आरआर के लिए अद्भुत काम कर सकती है। हमेशा अनुभवहीनता का खतरा बना रहता है। तो ये थी दोस्तों आप लोगों के लिए अपडेट राजस्थान रॉयल्स की टीम को लेकर। तो राजस्थान रॉयल्स की स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट सभी पहलुओं पर हमने नजर डाली। इसके अलावा अगर आप RR TEAM के SQUAD, स्केड्यूल और या फिर जानना चाहते हैं IPL winner list, world cup की SQUAD, इसी तरीके की बहुत सारी जानकारी आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। और इसी तरीके से क्रिकेट से जुड़ी हर खबर से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिएगा Super Ideas पर।